भारतीय संविधान के शिल्पकार भारत रत्न महान समाज सुधारक बाबा भीमराव Ambedkar के एक सौ इकतीसवीं जयंती अमनौर के सूरत सवरिया आईटीआई के परिसर में समारोह पूर्वक मनाया गया। इसके पूर्व गुरुवार को इनके जयंती पर भव्य शोभा यात्रा निकाली गई, जिसका नेतृत्व अर्जुन राम, पूर्व जिला पार्षद अमरेंद्र बैठा, नीरज शर्मा, राजेंद्र राम, सरपंच रणधीर कुमार ने किया। हजारों की संख्या में विभिन्न गांवों से आए भीम प्रेमियों ने हाई स्कूल अमनौर के क्रीड़ा मैदान में एकत्र होकर वहां से मार्च किया। इस दौरान बाबा साहब और महात्मा बुद्ध के तैलचित्र के साथ सभी हाथों में नीला झंडा लिए हुए थे। बाबा साहब के नाम के जय जयकार से पूरा अमनौर गुंजयमान हो रहा था। सभी नारा लगा रहे थे, जब तक सूरज चांद रहेगा बाबा तेरा नाम रहेगा, बाबा साहब अमर रहे, संविधान की रक्षा कौन करेगा, हम करेंगे, हम करेंगे। जो संविधान विरोधी है वह देश विरोधी है। शोभा यात्रा अमनौर बाजार होते हुए बलहा होकर सूरत सवरिया आईटीआई में पहुंच सभा में तब्दील हो गया। कार्यक्रम के पूर्व आए अतिथियों ने बाबा साहब और महात्मा बुद्ध के तैल चित्रों पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर श्रद्धांजलि दिया। कार्यक्रम की अध्यक्षता पूर्व प्रचार अंबिका राय ने किया। अर्जुन राम और अमरेंद्र बैठा ने एसडीओ और एसडीएस को बाबा साहेब के तैलचित्र संविधान के किताब और एक कलम देकर सम्मानित किया। इस मौके पर संबोधित करते हुए मढ़ौरा एसडीओ योगेंद्र कुमार ने कहा कि बाबा साहब एक महान पुरुष थे। भारत रत्न के साथ बोधिसत्व, नारी मुक्तिदाता, शोषितों के भाग्य विधाता, ज्ञान के प्रतीक थे। इनका सपना था कि भारत जाति मुक्त हो, औद्योगिक राष्ट्र बने, सदैव लोकतांत्रिक बना रहे। दुर्भाग्य है बा, लोग बाबा साहब को एक दलित नेता के रूप में जानते हैं। बाबा साहब बचपन से ही जाति प्रथा का खुलकर विरोध किया करते थे। एसडीएम नलिन प्रताप राणा ने कहा कि बाबा साहब जातिवाद के मुक्त आर्थिक दृष्टि के सुदृढ़ भारत का सपना देखा करते थे। आज के दिन संकल्प लेने का दिन है, उनके मार्ग का अनुसरण करने का, साथ ही संविधान का पालन करने और इनकी रक्षा करने का।